हाय फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP successors में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर की सीरीज़ 131 के बारे में। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे आज 19 नवंबर 2020 के मध्य प्रदेश करंट अफेयर के बारे में। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जैन मुनि आचार्य श्री ज्ञान सागर जी महाराज का देवलोक गमन हुआ है, उनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से था? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, मुरैना। हाल ही में मध्य प्रदेश के मुरैना जिले से इनका संबंध था जैन मुनि आचार्य जी, और इनका भी देवलोक गमन हुआ है। और इनकी अगर हम बात करें तो आचार्य प्रशांत मूर्ति आचार्य श्री 108 ज्ञान सागर जी महाराज श्रवण परंपरा के संवाहक, ये आपको याद रखना है। और छाणी परंपरा के षष्ठ पट्टाचार्य थे और उनका देवलोक गमन संपूर्ण मानवता एवं आध्यात्मिक जगत के लिए अपूर्णीय क्षति है। और अगर हम बात करें तो इन्होंने देश भर में पद विहार कर धर्म की प्रभावना की, इसलिए इनका नाम इम्पोर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। उससे पहले मैं बता दूं कि आप लोगों का जो जेल प्रहरी का एग्ज़ाम था, MP jail प्रहरी का, जो 20 नवंबर से होने वाला था, ये स्थगित कर दिया गया है, मतलब पोस्टपोन हो गया है। तो इसकी न्यू एग्ज़ाम डेट बहुत जल्द आएंगी। तो अगर आप लोग इस टाइम का यूटिलाइज़ करना चाहते हैं तो आप लोग टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ परीक्षा ऐप पर अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी इस पर 40% का डिस्काउंट चल रहा है, तो आप लोग जल्दी जाकर ऑफर का लाभ उठाएं और टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करें, क्योंकि एग्ज़ाम में लास्ट टाइम में आप लोगों की प्रिपरेशन पूरी कंप्लीट हो गई होगी। तो अब आप लोग टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से मॉक टेस्ट वगैरह देकर ये मतलब एनालिसिस कर सकते हैं कि आप लोगों का कितना स्कोर आ रहा है, कितना आप लोग प्रिपेयर कर चुके हैं, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है। तो आप लोगों को फिर से टाइम मिल गया है थोड़ा, तो आप उसका utilise test series mock test वगैरह देकर कर सकते हैं। और जो टॉपिक वगैरह आप लोगों के वीक हैं उस पर आप फिर से अच्छे से उसको प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में लिए गए निर्णय के अनुसार गौ कैबिनेट की प्रथम बैठक गोपाष्टमी के दिन 22 नवंबर को किस जिले की गौ अभ्यारण्य में आयोजित की जाएगी? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, आगर मालवा। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है कि अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में गौ कैबिनेट की मतलब गौ कैबिनेट बनाया गया है और इसमें मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री को इसका अध्यक्ष बनाया गया है, ये भी आपको याद रखना है। गौ कैबिनेट का अध्यक्ष मुख्यमंत्री शिवराज सिंह को बनाया गया है। और यहाँ पर ये जो इसकी प्रथम बैठक संपन्न होगी ये 22 नवंबर को आगर मालवा जिले में संपन्न की जाएगी।
और मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश में गौधन के संरक्षण और संवर्धन के लिए गौ कैबिनेट के गठन का निर्णय लिया है। और इस कैबिनेट में पशुपालन, वन, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, राजस्व गृह और कृषि विकास एवं किसान कल्याण विभाग को शामिल किया जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये जो मीटिंग होगी गौ कैबिनेट की प्रथम बैठक, ये गोपाष्टमी के दिन 22 नवंबर को आगर मालवा में गौ अभ्यारण्य में आयोजित की जाएगी। तो ये आपको याद रखना है। और ये भी आपको याद रखना है कि ये जो गौ अभ्यारण्य है ये मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले का प्रथम गौ अभ्यारण्य है। ठीक है, इसका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश आदिम जाति कल्याण मंत्री सुश्री मीना सिंह ने प्रदेश के किस जिले के मानपुर क्षेत्र को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने की घोषणा की है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, उमरिया। आदिम जाति कल्याण मंत्री मध्य प्रदेश सुश्री मीना सिंह ने कहा है कि उमरिया जिले के मानपुर को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा और इस संबंध में जल्दी प्रस्ताव बनाकर मंजूरी के लिए राज्य सरकार को भेजा जाएगा। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और अभी हाल ही में आदिम जाति कल्याण मंत्री ने मानपुर के नगर परिषद कार्यालय भवन के शुभारंभ समारोह को संबोधित किया और उसी में उन्होंने मानपुर को स्मार्ट सिटी बनाने की घोषणा की। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश में प्रथम महिला biking trail tigress on the trail का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, 19 नवंबर से 25 नवंबर 2020 तक। मध्य प्रदेश पर्यटन मंत्री सुश्री उषा ठाकुर ने 19 नवंबर को सैर सपाटा भोपाल में प्रथम महिला बाइकिंग ट्रेल यानी कि टाइग्रेस ऑन the trail कार्यक्रम के तहत महिला बाइकर्स रैली को रवाना करेंगी और रैली में शामिल होने वाली 15 महिला बाइकर्स द्वारा 1500 किलोमीटर का सफ़र भोपाल से प्रारंभ कर मढ़ई, पेंच, कान्हा, बांधवगढ़, पन्ना एवं खजुराहो से होते हुए वापस भोपाल तक का सफ़र किया जाएगा। और इसमें प्रमुख सचिव पर्यटन और श्री शिव शेखर शुक्ला ने बताया है कि इस आयोजन का उद्देश्य सभी पर्यटकों को यह विश्वास दिलाना है कि मध्य प्रदेश एकल महिला यात्री यानी सोलो वुमेन ट्रेवलर के लिए पूर्णतः सुरक्षित गंतव्य है, जहां साहसिक पर्यटन की अपार संभावनाएं उपलब्ध हैं। तो ये आपको याद रखना है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019 में अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति कल्याण विभाग मध्य प्रदेश द्वारा समाज में अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए अंतरजातीय विवाह योजना से कितने लोगों को प्रोत्साहित किया गया था? तो यहाँ पर अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा 742, ठीक है, यानी 742। मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति कल्याण विभाग द्वारा समाज में अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए अंतरजातीय विवाह योजना को प्रोत्साहित किया जाता है और पिछले वर्ष 742 दंपतियों को प्रोत्साहन स्वरूप करीब 15 करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई गई थी। तो ये आपको याद रखना है। और अगर यहाँ पर हम बात करें तो अनुसूचित जाति कल्याण विभाग द्वारा ऊंच नीच और छुआछूत के विचारों को त्याग कर इन विचारों से ओतप्रोत सवर्ण युग अथवा युवती द्वारा अनुसूचित जाति की युवती अथवा युवक से विवाह करने पर ऐसे दंपतियों को पुरस्कृत एवं सम्मानित किया जाता है। और इस प्रोत्साहन योजना में प्रत्येक अंतरजातीय विवाह करने वाले आदर्श दंपति को प्रोत्साहन स्वरूप 2 लाख रुपए की राशि दी जाती है। तो ये आपको याद रखना है। और अगर हम 2019 के आंकड़े देखें तो 742 दंपतियों को मतलब प्रति दंपति 2 लाख रुपए दिए गए थे। तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर नेक्स्ट स्टैटिक जीके क्वेश्चन हम करेंगे, उससे पहले मैं बता दूं कि मध्य प्रदेश जुलाई 2020 का करंट अफेयर की ई बुक, ठीक है, ई बुक रेडी है। अगर आप लोग ई बुक के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं, क्विक रिवीजन वगैरह और पूरे टॉपिक कवर करना चाहते हैं तो ये आपको हिंदी में मिल जाएगी और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप वहाँ से जाकर इसको परचेज़ कर सकते हैं। कॉस्ट बहुत ही कम है और कोई भी क्वेरी हो आपको तो आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हैं। जुलाई 2020 का पूरा आपको मंथ का फुल करंट अफेयर मिल जाएगा, पूरे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे और टॉपिक का डिटेल पूरे नोट्स के फॉर्म में आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और ये सॉफ्ट कॉपी ई बुक है और कोई भी डाउट है तो आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम बात करेंगे स्टैटिक जीके की। स्टैटिक जीके में आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि अजयगढ़ किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो चार ऑप्शन दिए गए, राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है कि देवास किसके द्वारा पाया गया था? तो देवास जो जिला है मध्य प्रदेश का, वो किसके द्वारा पाया गया था? तो ये भी आपको बताना है। दोनों के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। यहाँ हम बात करेंगे 18 नवंबर 2020 के स्टैटिक जीके के प्रश्नों के सही उत्तर की। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन था कि यह आदमी चंबल का शेर कहा जाता था, तो यहाँ है ऑप्शन नंबर ए डाकू मान सिंह। और सेकंड हमारा क्वेश्चन था कि यह एक मोरक्को यात्री थे जिसने अपने लेखों में खजुराहो मंदिर का उल्लेख किया था, तो ये थे इब्न बतूता। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर में पूछे गए हैं। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।